हेलो गाइस, सब्सक्राइब करें Sancheti fashion designer, bell icon press करें हमारी नई नई वीडियोस देखने के लिए। आज मैं आपको बताऊंगी ये डिज़ाइनर स्लीव्स बनाने का एक बहुत ही सिंपल सा तरीका, जिसे आप अपने घर बैठे और ये जो डिज़ाइन है प्रिपेयर कर सकते हो।
आज की वीडियो में आप जानेंगे कि डिज़ाइनेबल जो बाजू है वो हम कैसे बनाएं। ये देखिए, ये मेरी ड्रेस है और इसकी जो बाजू है वो बिल्कुल सिंपल है, तो मैं इससे कुछ डिज़ाइनेबल बनाना चाहती हूँ। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम अपनी बाजू को इस तरह से उल्टा करेंगे और इसकी जो ये सिलाई है उसको हम खोल लेंगे। तो अगर आप भी चाहते हो अपनी पुरानी कुर्ती की बाजू को डिज़ाइनेबल बनाना, तो ये सिंपल बनी हुई थी, तो मैंने सोचा कि कुछ हम इसको डिज़ाइनेबल बना लेते हैं। बाजू थोड़ी सी लंबी है, इसको थोड़ा सा शॉर्ट भी हो जाएगी और ये खूब सारी लंबी है, तो इसमें डिज़ाइंस भी बहुत अच्छी बनेगी। तो चलिए इसे पहले खोल लेते हैं। तो किसी भी सुई की हेल्प से आप जो इसकी सिलाई है ना वो इस तरह से खोल सकते हैं। सबसे पहले बाजू खोलेंगे, उसके बाद डिजाइन बनाएंगे। डिजाइन आपको पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को जरूर ही आप सब्सक्राइब भी कीजिएगा। सुई की सहायता से है ना ये बहुत ही आसानी से खुल जाती है। तो दोनों साइड से इस तरह से हमें धागों को पकड़ के खींच खींच के खोल लेना है।
तो मैंने इस बाजू को खोल लिया है। अब इसके सेंटर पे मैंने आयरन से गढ़ डाल दी है और गढ़ डालने के बाद आपको क्या है, सबसे पहले इसका जो सेंटर होता है ना, सेंटर पे एक लाइन खींच लेना है। तो सबसे पहले बीच जो इसका मिडिल सेंटर होता है उसको आपको इस तरह से एक लाइन खींचना है। लाइन को मैं थोड़ी सी डार्क कर लेती हूँ ताकि आपको आसानी से दिखे। अब आपको टोटल जितने मैं पॉइंट लगा रही हूँ ना एक एक इंच के, तो नीचे से मैं इसको पहले ढाई इंच छोड़ दूंगी, ऊपर से भी आप ढाई से ढाई इंच लगभग छोड़ दीजिए। तो दोनों पे ढाई ढाई इंच के पॉइंट लगाने के बाद में ये फिफ्टीन इंच की है, सॉरी फोर्टीन इंच की है, तो आपको यहाँ पे फोर्टीन पॉइंट लगा देने हैं। तो ये मैंने एक एक इंच की दूरी से पहले पॉइंट लगा दिए हैं। अब आपको दोनों साइड में एक एक इंच के स्पेस से इस तरह से एक एक पॉइंट और लगा देने हैं। तो दोनों साइड में आपको एक एक इंच के स्पेस से एक एक पॉइंट लगाना है और फिर इन पॉइंट्स को मिला देना है, ऐसे सीधी लाइन खींच देनी है। तो आप देख सकते हो मैंने जैसे ना एक साइड में लाइन खींच रही हूँ ना, सेम उसी तरह भी से सामने की साइड में भी एक लाइन खींच दूंगी, ठीक है।
तो इस तरह से ये हमारा जो डब्बा है ना बन करके रेडी हो गया है। ठीक है, इसको हमने इसमें मिला देना है, नीचे को भी इसमें मिला देना है। अब जो वन वन इंच के हमने पॉइंट लगाए थे बीच सेंटर वाले पे, उसको आपको इस तरह से मिलाना है। तो ये देख सकते हैं आप, एक एक इंच के ये डब्बे जो है ना खाने बन करके रेडी हो गए हैं। तो इसी तरह से सारे ब्लॉक बना लिए हैं। अब आप एक एक डब्बे को देख सकते हैं। सबसे पहले डब्बे में हम इस तरह से लाइन खींचेंगे, दूसरे को छोड़ देंगे, तीसरे की सेंटर पे इस तरह से लाइन खींच देंगे, चौथे को छोड़ देंगे, पांचवें में फिर इसी तरह से। तो एक डब्बा छोड़ करके दूसरे डब्बे में आपको इस तरह से लाइन खींच देनी है। एक साइड में हम इसी तरह से खींचेंगे तो आपको अच्छे से दिख जाए, ये देखिए। तो एक साइड में आपको एक डब्बा छोड़ करके पूरा इसी तरह से ड्रॉ कर लेना है। अब दूसरी साइड में इसको छोड़ना है और इसमें आपको इस तरह से उल्टा करना है, अपोजिट करना है। उसको ऊपर से नीचे लाइन खींची थी, इसको नीचे से ऊपर लाइन खींचना है इस तरह से। फिर वैसे ही एक डब्बा छोड़ करके और फिर आपको ऐसे मार्क कर लेना है। थोड़ा सा ध्यान देना है, इसको इस तरह और इसको इस तरह आपको खींचना है। एक साइड में नीचे से ऊपर खींचा, एक साइड में इस तरह से आपको ये पूरा डिब्बा तैयार कर लेना है। अब आपको सेंटर पे सुई लगानी है, सुई में धागा ले लीजिएगा और सेंटर से आपको स्टार्ट करना है। पहला जो पॉइंट है ना, इसको आपको इस तरह से धागे में लेना है और ऐसे थोड़ा खींच देना है। अब आप ये देख सकते हैं, ये आपका डिज़ाइन यहाँ पे बन जाएगा। अब इसको लॉक कर देना है,
ठीक है। इसके बाद में आपको धागे को यहाँ पे लेना है और इसके बाद में यहाँ पे आपको ये धागा है ना, इसको आपको लूज ही छोड़ना है, ज्यादा टाइट नहीं करना है, नहीं तो डिजाइन बनाते इसमें आपको दिक्कत होगी। बराबर लेंगे और यहाँ पे एक नोट लगा देंगे ताकि ये धागा ना खींचे। लेना है और फिर यहाँ से इसको निकाल देना है। अब आपको अंगूठा लेके इसको साथ में ऐसे ऐसे कर देना है। यहाँ पे आपको इसको नोट से टाइट कर देना है। तो इसको हम एक नोट लगा करके यहाँ पे टाइट कर देते हैं। ये लीजिए, इस तरह से ये टाइट हो गया है। अब आपको फिर से ना यहाँ पे लगाना है सुई को।
अब इस धागे को भी आपको यहाँ पे नोट लगा करके पक्का कर देना है। तो यहाँ पे मैं एक नोट लगा देती हूँ ताकि धागा है ना खींचे नहीं। ये देखिए, ये मैंने इस पे नोट लगा दिया है। अब आपको यहाँ पे इसके ऊपर चलना है, यहाँ से और यहाँ से ऐसे सुई को लेना है और आपको इसको ऐसे खींच लेना है और यहाँ पे आपको फिर से नोट लगा देना है। ये लीजिए, इसके बाद आपको फिर से यहाँ पे चलना है। सेंटर को टाइट करके फिर आपको इस तरफ से इसको यहाँ से सुई को उठाना है, फिर थोड़ा सा खींच करके इसको वैसी ही डिज़ाइंस बना लेनी है। सुई को एक तिरछी जो लाइन हमने ड्रॉ की थी वहाँ पे ले जाना है, फिर सेंटर वाले से इस तरह से नोट के साथ टैप कर देना है। तो इसी तरह से आपकी पूरी डिज़ाइंस जो है ना वो बनती जाएगी। सेंटर वाले धागे को बिल्कुल नहीं खींचेंगे और साइड वाले धागे को आप खींच कर लेंगे तो ये डिज़ाइन ऑटोमेटिक ही बन जाएगी। तो मैं इस पूरी डिज़ाइंस को कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर मैं आपको इसका लुक दिखाऊंगी। आप इसको नॉर्मल कोई से कपड़े पे है ना पहले करके डिज़ाइन चेक कर लीजिएगा ताकि आपको डिज़ाइन बनाने में बहुत ही आसानी हो जाएगी। तो कोई भी रफ कपड़े पे आप ये डिज़ाइन ड्रॉ कीजिए, फिर सुई धागे से इसको बनाइए, फिर अपनी बाजू में बना करके इसको लगाइएगा, बहुत खूबसूरत लगती है। और आजकल इस बाजू का बहुत ज़्यादा ट्रेंड हो रहा है, थ्री क्वार्टर बाजू में बहुत ही सुंदर लगती है ये डिज़ाइन। तो आप देख सकते हैं जो हमारे डिज़ाइन है ना वो बन करके रेडी हो गई हैं। पीछे की साइड से ये कुछ इस तरह से लगती हैं। और अब मैं आपको इसको पूरा नोट लगा करके पक्का कर देती हूँ। लास्ट का पॉइंट है ये, लास्ट के पॉइंट को उठाया है और खींच करके इस तरह से डिज़ाइंस बनाया है। और इसके बाद हम इसको आपको सीधा करके दिखाएंगे कि ऑन साइड से डिज़ाइंस कैसी दिखती है, फिर इसके जो साइड वाली प्लेट्स है वो कैसे डालते हैं। तो पूरा वीडियो देखिएगा, देख करके आप बनाइएगा, फिर एंजॉय लीजिएगा। तो देखिए आगे से कितनी खूबसूरत दिखती है ना, बहुत ही खूबसूरत सी ये डिज़ाइन बन गई है। अब चलिए इसकी जो है ना प्लेट्स हैं वो डाल देते हैं। तो आपको मशीन के ऊपर ले चलना है और जैसे जैसे आपको प्लेट्स दिखती है ना इसकी, उसी तरह से आधा आधा इंच से आपको इसको ऐसे कवर कर देना है।
तो अभी आप देख सकते हो मैं इसको ना आधा आधा इंच से इस तरह से इसकी जो प्लेट्स हैं वो डाल रही हूँ। बीच से है ना चोटी की तरह दिखती है, बहुत सुंदर। मैंने किसी के पहना हुआ देखा था blouse, मुझे बहुत अच्छी लगी। फिर मैंने उसको खोल करके डिज़ाइंस को देखा, अच्छी तरह से समझा। फिर मैंने कहा कि मैं भी इसे अपनी सूट पे बनाऊंगी, जो मेरी पुरानी सूट है उसको मैं बाजू चेंज करके और इस तरह की डिज़ाइंस बना लूँगी। मुझे बहुत ही अच्छी लगी। और ये देखिए बहुत ही खूबसूरती से तैयार हो गई हैं। इसी तरह से हम दूसरी साइड को भी तैयार कर लेंगे। अब ध्यान रखना, ये जो मैंने प्लेट्स डाली है वो आधा आधा इंची दबा करके डाल दी है। सेम इसी तरह से दूसरी साइड को भी तैयार कर लेंगे। एक बार फिर से आप देख लीजिए कि साइड को हम कैसे तैयार करते हैं। ये देखिए बहुत ही अच्छे से, बहुत ही खूबसूरती से हमारी यहाँ पे प्लेट्स जो है वो तैयार हो चुकी है। इसके बाद आप बाजू पे अपनी मनपसंद की जो लेस है वो लगा सकते हैं। और उसके बाद में आपको ना इसको अपने सूट पे वापस लगा लेना है। blouse का है तो आप blouse पे लगा लें। पहले मैंने इसके ऊपर के मोढ़े को कट नहीं किया है। इसके बाद में थोड़ी सी कटिंग करूँगी क्योंकि इसके अंदर थोड़ी लूजिंग आ गई है, तो थोड़ी सी कटिंग कर लेंगे। अब ये वाली मैंने लेस ली है, इसको मैं इस तरह से लगाऊंगी, फिर ऊपर की ओर फोल्ड कर लूँगी। तो लेस को आपको नीचे की साइड में अटैच करना है, फिर आपको इसको ऊपर की तरफ फोल्ड करके तो लीजिए लेस भी हमारी स्टिच हो गई है और बहुत ही खूबसूरत बाजू भी मैंने इसका थोड़ा लुक चेंज कर लिया अपनी ड्रेस का। आपको वीडियो कैसी लगी या हमारी ये डिज़ाइंस आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी तरह से मैं अपनी दूसरी बाजू को भी प्रिपेयर करूँगी, फिर अपने कुर्ते पे लगाऊंगी और इसके बाद में मेरी जो कुर्ता है कुछ नया हो जाएगा। तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। और आप भी जब चाहो ना कोई भी डिज़ाइंस तो वो चेंज कर सकते हो, चाहे वो सूट की हो या फिर बाजू blouse की हो, तो आप उसे इस तरह से डिज़ाइनर बना सकते हो। आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं लास्ट में आपको इस जो स्लीव के है कुछ लुक पॉइंट्स दिखा रही हूँ, देख लीजिएगा कि ये जो स्लीव है वो वास्तव में कैसी लगती है, इसकी जो डिज़ाइन है वो कैसी लगती है। मैंने एक स्लीव को अटैच कर लिया है। सेम इसी प्रिपरेशन से मैं दूसरी स्लीव को अटैच करूँगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.